नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves। तो चलिए दोस्तों, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले आज राज्यसभा के जो है एक टॉपिक, मतलब जो संसद है हमारी, संसद से संबंधित जो हमारे सत्र होते हैं उससे संबंधित हम बात करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं जो सत्र होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तीन सत्र होते हैं। तो तीन सत्र होते हैं, कौन कौन से होते हैं? देखिए, बजट सत्र होता है, आ, मानसून सत्र होता है, शीतकालीन सत्र होता है। तो यहाँ देखिए, बजट सत्र की अगर बात करूंगा तो जब आ, सबसे शुरू में जो होता है वो बजट सत्र ही होता है, जो होता है फरवरी से लेकर मई तक। यहाँ हम देख सकते हैं सेकंड जो होता है मानसून सत्र, ये जुलाई से लेकर सितंबर तक होता है, और शीतकालीन जो सत्र होता है वो रहता है नवंबर से लेकर दिसंबर तक। तो आप देख सकते हैं, देखिए प्रत्येक के बीच में एक एक महीने का गैप है। देखिए मई के बाद है जून, जून का गैप है, इसके बाद सितंबर के बाद किसका गैप है, अक्टूबर का गैप है, उसके बाद दिसंबर के बाद देखिए यहाँ पे हमारा जो है जनवरी का गैप है। तो यहाँ हम देख सकते हैं टोटल तीन महीने जो है हमारे छुट्टी रहती है, एक प्रकार से मतलब ऑफ रहता है। बाकी जो है पूरा जो कार्यकाल है, मतलब पूरा साल भर कितने महीने काम करती है संसद, ये देखिए तीन महीने घटा दीजिए, ये नौ महीने ये काम करती है। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए नवंबर से लेकर दिसंबर तक ये चल रहा है। यहाँ पे देखिए सितंबर के बाद अक्टूबर की छुट्टी है, उसके बाद फरवरी मतलब यहाँ पे हम देख सकते हैं जनवरी की जो है यहाँ पे जून की छुट्टी है। तो ये तीन महीने छोड़ दिया जाए। चलिए आगे देख लेते हैं हम। यहाँ देखिए जो कार्यकाल है जो संसद का, वो किस प्रकार होता है। तो दिन में जैसे हम देखें तो 11 बजे शुरू होता है और शाम के 6 बजे तक चलता है। पर 6 बजे तक किसका चलेगा, ये चलेगा लोकसभा का, ठीक। इसके अलावा अगर हम बात करें राज्यसभा की, तो राज्यसभा का चलेगा कितने बजे तक, 5 बजे तक। तो यहाँ देखिए टोटल मिलाकर कितने हो गए, देखिए ग्यारह से लेकर पाँच यानी कि छह घंटे ही हो गए, और ग्यारह से लेकर छह यानी कि सात घंटे हो गए। परंतु उसके बीच में भी बहुत सारी चीज होती है, दो भाग होते हैं। पहली चीज आपने सुना होगा प्रश्नकाल होता है, प्रश्नकाल को हम बोलते हैं क्वेश्चन our. तो क्वेश्चन our क्या होता है, जो भी विपक्ष के व्यक्ति होते हैं, जो भी होते हैं, तो उससे मतलब विषय से संबंधित जो भी मंत्री होते हैं उनसे यहाँ क्वेश्चन पूछते हैं। कितने देर, एक घंटा, यानी कि 11 से लेकर 12 बजे तक। तो हम बोल सकते हैं संसद का जो पहला घंटा होता है वो कहलाता है प्रश्नकाल, ये हम बोल दिए, ठीक है। चेक एंड बैलेंस यहाँ पे किया जाता है जो भी क्रॉस जो क्वेश्चन होते हैं उनके बाद। उसके बाद 12 से लेकर एक के बीच में जितनी भी चीजें होती है वो कहलाता है शून्य काल, यानी कि जीरो आवर बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जीरो आवर। फिर उसके बाद एक से लेकर दो तक जो होता है ये होता है लंच टाइम होता है, लंच टाइम हो गया। अब लंच टाइम के पश्चात आप देख सकते हैं, देखिए तीन घंटे बचे हैं राज्यसभा के पास में, एक बचा देखिए दो से लेकर तीन तक, चार और ये पांच, तीन घंटा बचे किसके पास, राज्यसभा के पास में, और ये चार घंटे जो बचे हैं लोकसभा के पास बचे हैं। तो ये कंप्लीट जो वाला ये वाला जो शेड्यूल होता है वो कंप्लीट लॉ या जो लॉ और कानून जो भी होते हैं वो बनते हैं, वो सारी चीजें यहीं पे बनती है। तो ये हमने कंप्लीट देख लिए कितने प्रकार से यहाँ पे काम होता है। अब इसी बीच में कुछ चीजें हमको देखने को मिलती है, जैसे कि स्थगन। तो स्थगन यानी कि हम देख सकते हैं, देखिए संसद के पहले सत्र में काफी बैठकें होती है। इसके अलावा हम देखिए प्रत्येक बैठक में दो सत्र होते हैं, दो सत्र हमने देख लीजिए।
पहला जो होता है ग्यारह से लेकर एक के बीच में पहला सत्र, जिसके अंतर्गत हम देखें प्रश्नकाल और शून्यकाल होता है, और उसके बाद दोपहर भोजन के बाद यानी कि दो से लेकर छह बजे तक होते हैं, तो दो हो गए, ग्यारह से लेकर एक तक एक हो गया, उसके बाद एक से दो के बीच में लंच टाइम को यहाँ गिना नहीं गया, और यहाँ पे देखिए भोजन हो गया, उसके बाद दो से लेकर छह तक का समय गिना गया। तो यहाँ देखिए संसद की जो बैठक है स्थगन या अनिश्चित काल के लिए स्थगन या सत्रावसान या विघटन, मतलब लोकसभा के मामले में बात की जा रही है क्योंकि राज्यसभा विघटित तो होती नहीं है, ठीक है, यहाँ समाप्त किया जा सकता है। तो स्थगन के द्वारा बैठक के कार्य को कुछ निश्चित समय के लिए, जो कुछ घंटे या दिन या सप्ताह की हो सकती है, इसके लिए उसे निलंबित किया जा सकता है, इसे बोलते हैं स्थगन। इसी के अलावा हम देखें तो अनिश्चित काल के लिए स्थगन क्या होता है, तो अनिश्चित काल के लिए स्थगन से क्या तात्पर्य है कि जो सदन होती है, सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया जाना, अर्थात जब सदन को बिना यह बताए स्थगित कर दिया जाता है कि उसे फिर से कब बुलाया जाएगा, तो इस प्रकार के जो स्थगन है उसको अनिश्चित काल का स्थगन कहा जाता है। यहाँ देखिए इस प्रकार की जो पावर होती है, यानी कि अनिश्चित काल के लिए स्थगन करने की जो पावर होती है किसके पास होती है, या तो अध्यक्ष के पास होती है या सभापति के पास होती है। इसके अलावा जो दिन होते हैं, मतलब स्थगित जो दिन होते हैं या समय होता है, वो पहले से भी सदन के बैठक में आहूत कर सकता है या अनिश्चित काल के लिए स्थगन के उपरांत भी उसमें यहाँ किसी भी समय उसको बताया जा सकता है। तो ये हमने देखिए देखिए स्थगन की बात कर लीजिए और यहाँ पे जो है अनिश्चित काल के लिए, तो स्थगन में जो है आपको समय बता दिया जाएगा यहाँ पे, और अनिश्चित काल के लिए जो स्थगन है उसमें समय नहीं बताया जाएगा। इसके पहले हमने जो देखे हैं, ये देखिए किस प्रकार से वर्क करती है पार्लियामेंट, वो हमने देख लिया। अब आगे चलते हैं, हम बात करते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन के बारे में, जिसे हम बोलते हैं नॉन अलाइन मूवमेंट। इसका जो शिखर सम्मेलन है इसकी बात की जाए तो यहाँ पे देखिए कब से कब तक ये आयोजित हो रहा है, ये देखिए छब्बीस पच्चीस अक्टूबर से छब्बीस अक्टूबर के बीच में 2019। कहाँ पे आयोजित होगा ये देखिए बाकू, जो कि राजधानी अजरबैजान की। तो आपको थोड़े दिन पहले इससे रिलेटेड एक खबर भी देखने को मिली होगी। तो ये जो है यहाँ देखिए यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है यहाँ पे इस बार सम्मेलन हुआ था यूनेस्को का, वो बाकू में ही हमको देखने को मिला था। तो यहाँ पे जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो है आ, मतलब जो हमारी भारत है, भारत के अंतर्गत जो पिंक सिटी है गुल जयपुर हम बोल सकते हैं, तो इसको भी यहाँ पे हम बोल सकते हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया था। तो यहाँ पे जो देखिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन हमको देखने को मिलेगा 25 से लेकर 26 अक्टूबर 2019 के बीच में। यहाँ देखिए अठारहवां जो है एक प्रकार का नॉन अलाइन मूवमेंट शिखर सम्मेलन है, और यहाँ पे जो पूर्व मंत्री स्तरीय बैठकें और वरिष्ठ आधिकारिक बैठकें भी यहाँ आयोजित की जाएगी। इसके अलावा जो अठारहवां शिखर सम्मेलन, इसकी मेजबानी जो अजरबैजान गणराज्य के अध्यक्ष है इल्हाम अलीयेव, इनके द्वारा की जाएगी। सिंपल सी बात वहां हो रहा है, यानी कि ये उसके जो है अध्यक्ष वहां करेंगे, ठीक है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कब की गई थी? 1961 में की गई थी। और इसके अलावा हम देखें तो जो भारत है, भारत भी हमारा शिखर सम्मेलन का संस्थापक सदस्य के रूप में यहाँ गिना जाता है। और इसके जस्ट पहले का जो शिखर सम्मेलन हुआ था यानी कि सत्रहवां सत्रहवां शिखर सम्मेलन हुआ था दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार सोलह में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? वेनेजुएला में। वेनेजुएला है, आप देख सकते हैं।
कहाँ पे देखने को मिलेगा? लैटिन अमेरिका में हमको देखने को मिलेगा। देखिए मार्गरेटा द्वीप पर यह आयोजित किया गया था। इसके बाद हम देखते हैं NCRB की बात की जा रही है, तो NCRB क्या है? तो NCRB का मतलब होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, और यहाँ पे इसको शॉर्ट में हम बोल सकते हैं NCRB। और ये क्या है? इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी है जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है, यानी कि जिम्मेदार होती है किसके लिए? Collecting and analysing crime data. Crime का जो डेटा है, यानी कि जो अपराध वाला जो डेटा है उसको एनालाइज करना और उसको कलेक्ट करना। और ये जो डिफाइन किया जाता है किसके द्वारा डिफाइन किया जाता है? देखिए इंडियन पीनल कोड, भारतीय जो दंड विधान है एक प्रकार से हम बोलें तो उसके द्वारा यहाँ पे इस लॉ को जो है लोकल लॉ और स्पेशल लॉ यहाँ शामिल किया जाता है। और किसके अंतर्गत आता है? यहाँ देखिए हेडक्वार्टर हमको देखने को मिलेगा न्यू दिल्ली में, और यह आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, यानी कि गृह मंत्रालय के अंतर्गत, गवर्नमेंट इंडिया उनके अंतर्गत आता है। और ग्यारह मार्च उन्नीस सौ छियासी को इसकी स्थापना की गई थी, ग्यारह मार्च उन्नीस सौ छियासी को। हेडक्वार्टर हमने देख ली न्यू दिल्ली के अंतर्गत। और मोटो यानी कि जो इसका एक प्रकार से हम देखें सिद्धांत वाक्य जो है empower empowering Indian police with information technology, मतलब जो है सशक्त बनाना इंडियन पुलिस को किसके द्वारा? इंफॉर्मेशन यानी सूचना प्रौद्योगिकी के माध्यम से। और जो इसकी पेरेंट डिपार्टमेंट हमने देख ली मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ये आपका लोगो देखने को मिलेगा NCRB का। और इसी के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई, तो रिपोर्ट में देखिए काफ़ी खास हमको जानने को मिलेगा। हम देख सकते हैं देखिए राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो जो है सत्रह अठारह के दौरान यहाँ पे भारत में पंजीकृत आपराधिक रिकॉर्ड जो आंकड़े हैं, रिपोर्ट जो रिकॉर्ड के आंकड़े हैं वो जारी किए गए हैं। तो देखिए यहाँ पे देखिए पचास लाख मामले दर्ज किए गए हैं इस अवधि में देश भर में। अब मामले जो हो सकते हैं अलग अलग, देखिए इस दौरान हत्या के मामले तीन दशमलव छः प्रतिशत देखने मतलब इसमें कमी देखने को मिली है। इसके अलावा अपहरण के मामले में नौ प्रतिशत यहाँ पे ये बढ़ गए अपहरण के मामले, मतलब हत्या के मामले कम हो गए और अपहरण के मामले बढ़ बढ़ते हुए नजर आए हैं। अपराध में सबसे ज़्यादा टेन पॉइंट वन प्रतिशत अपराध केवल उत्तर प्रदेश में ही हुए, यानी कि सबसे टॉप पर उत्तर प्रदेश है अपराध के मामले में। रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ अपराध से संबंधित सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत मामले पति या उसके परिजनों की क्रूरता के खिलाफ किए गए हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं सबसे पहले यूपी की बात करते हैं, तो यूपी में महिलाओं पर अपराध किए जाने के मामले में ये पहली लिस्ट में यानी कि शीर्ष पर है। तो देखिए अपराध से संबंधित जो सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत मामले हैं वो पति और उसके जो परिजन है उसकी क्रूरता के खिलाफ दर्ज किए गए हैं। शालीनता को नुकसान पहुंचाने और इरादे से मतलब इसके इरादे से जो हमले किए गए हैं वो है यहाँ देखिए इक्कीस दशमलव सात प्रतिशत। अपहरण से संबंधित जो मामले हैं वो टोटल में से ट्वेंटी पॉइंट फाइव परसेंट और अपराध की जो कुल संख्या है यहाँ हम देखने को मिलेगा तीन लाख उनसाठ हजार आठ सौ उनचास। इस मामले में टोटल अगर देखें तो इसमें से उत्तर प्रदेश अकेले में आपको देखने को मिलेगा छप्पन हजार ग्यारह मामले, तो इसलिए उत्तर प्रदेश टॉप पर है यहाँ पर इस रिकॉर्ड मतलब इस रिपोर्ट में। इसके अलावा सेकंड नंबर पर हम देखें तो महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा इकतीस हजार नौ सौ उन्यासी और इसके अलावा दू, मतलब दूसरे स्थान पर है और तीसरे स्थान पर है कौन? पश्चिम बंगाल, जो कि तीस हजार दो मामले के साथ यहाँ तीसरे स्थान पर है। बच्चों के प्रति अपराध की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए 2016 में एक लाख छह हजार नौ सौ अंठावन केस दर्ज हुए थे, जो कि 2017 में करीब अट्ठाईस अट्ठाईस प्रतिशत बढ़कर एक लाख उनतीस हज़ार हो गए हैं। और यूपी इसमें फिर से पहले नंबर पर है, यूपी में सबसे ज़्यादा है बच्चों के अपराध के मामले में। भ्रष्टाचार के मामले में देखें तो महाराष्ट्र इस सूची में सबसे ऊपर है। चलिए आगे देखते हैं। अब बात की जा रही है भीम जो ऐप है 2.0, इसकी बात की तो इसको काफ़ी जो है नई सुविधाओं के साथ यहाँ पे बढ़ाकर यानी कि अपग्रेड करके यहाँ पे इसको लॉन्च कर, करने की बात कही गई है। किसके द्वारा? जो हमारे मिनिस्टर है रविशंकर प्रसाद, जो कि है सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री है वर्तमान में, इनके द्वारा 21 अक्टूबर 2019 को भीम ऐप 2.0 उसके साथ में एक नई पहल और कार्यक्रमों की यहाँ पर घोषणा की गई है। मतलब भीम ऐप में नए संस्करण और उसके अतिरिक्त अन्य भाषाओं को वहाँ पे इसमें जोड़ा गया है। और इसकी जो लिमिट है, लिमिट थी पहले बीस हज़ार रुपये, जो दुकानदार को हम पेमेंट करते थे वो बीस हज़ार रुपये करते थे, परंतु अब बढ़ाकर कर दी गई है एक लाख रुपये। इसके अलावा रविशंकर प्रसाद जो हमारे केंद्रीय मंत्री है, इनके द्वारा जो मिनिस्ट्री ऑफ सूचना एवं प्रौद्योगिकी यानी कि सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय है, इसमें हम देखें तो इस शिखर सम्मेलन में स्टार्टअप हब पोर्टल एवं इंडियन सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट रजिस्ट्री भी यहाँ पर शुरू की गई इनके द्वारा। इसके अलावा देखिए जो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी कि NPCI, national payment corporation of India, इसके द्वारा जो है यूपीआई आधारित एक भुगतान मंच है ये जो इंडियन सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट रजिस्ट्री है, और जो 2.0 जो यूपीआई है उसको लॉन्च किया गया था यानी कि स्थापित किया गया था, यहाँ पर हम देख सकते हैं दिसंबर 2016 में। और इस ऐप के जरिए मतलब रियल टाइम, जो रियल टाइम होता है यानी कि हम अभी जस्ट अगर दूसरे के मोबाइल में, दूसरे मोबाइल के थ्रू अगर पेमेंट करना चाहते हैं किसी के अकाउंट में, तो हम तुरंत ही फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं रियल टाइम में। किसके द्वारा? यूपीआई के द्वारा, जो यूपीआई ऐप है। और यूपीआई ऐप में ऑलरेडी पहले तेरह भाषाएं थी, अब कितनी हो गई है देखिए तीन और जुड़ गई है, मतलब टोटल मिलाकर सोलह हो गई। कौन कौन सी जुड़ी है? हरियाणवी, भोजपुरी और कोंकणी इसमें उपलब्ध होगी। इसके अलावा एनपीसीआई यानी कि भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम जो है रिजर्व बैंक के द्वारा स्थापित एक निगम है और गैर लाभकारी संस्था है। कब स्थापित की गई थी? 2008 में। और इसके द्वारा देखिए पेमेंट कार्ड, जो रुपए कार्ड है, एटीएम जो डेबिट कार्ड होता है, इसके द्वारा ही मतलब काफ़ी अहम भूमिका निभाई गई है इसको डेवलप करने में, और इसको 2016 अप्रैल में शुरू कर दिया गया। हालांकि शुरू करने के पाँच छः साल बाद ये जो है अपनी पूरी सेवाएं दे सकता है। ठीक, तो इस ऐप के द्वारा बिजली का बिल, पानी का बिल, बीमा का प्रीमियम, मोबाइल बिल का भुगतान, ये सारी चीज़ की जा सकती है। पहले सिर्फ पेमेंट ट्रांसफ़र की जा सकती थी, तो अभी नए संस्करण के साथ ये लॉन्च किया गया है। आगे बात करते हैं आज़ाद हिंद सरकार की बात की जा रही है, तो ये देख सकते हैं हम, देखिए प्रोविजनल गवर्नमेंट यानी कि अस्थायी रूप से जो है यहाँ पे इसको स्थापित किया गया था। देखिए 21 अक्टूबर, 21 अक्टूबर यानी कि 21 अक्टूबर को इसकी छिहत्तरवीं जो है वर्षगांठ यहाँ पे मनाई गई है। तो यहाँ देखिए 21 अक्टूबर उन्नीस को यहाँ पे इसको फाउंड किया गया था। फाउंडर थे सुभाष चंद्र बोस और इंडियन रुपीस जो इसकी करेंसी थी, प्रेसिडेंट हम देख सकते हैं सुभाष चंद्र बोस के द्वारा इसको स्थापित किया गया था और प्रेसिडेंट भी वही थे। Capital इसकी कौन सी थी? पोर्ट ब्लेयर। और हिस्टोरिकल ईरा की बात करें, मतलब ये जो काल था उन्नीस वाला, आपको पता होगा उन्नीस से 1945 के बीच में सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, तो उसी समय इसको स्थापित किया गया था। यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए जो कैप्टन थी इसकी लक्ष्मी सहगल, वो महिला संगठन की अध्यक्षता थी और एस ए अय्यर को प्रचार और प्रसार विंग का प्रमुख नियुक्त किया गया था। क्रांतिकारी नेता रास बिहारी बोस को सर्वोच्च सलाहकारी नियुक्त किया गया था। और अभी जो है केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय द्वारा 21 अक्टूबर 2019 को दिल्ली के लाल किले में आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना के छिहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में एक समारोह यहाँ पे आयोजित किया गया था। तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल याद होना चाहिए। आगे चलते हैं, Centre for Cultural Resources and Training, short में हम बोले तो सीसीआरटी। तो इसकी अगर बात करें हम तो देखिए यहाँ पे जो है केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री जो है हमारे प्रहलाद सिंह पटेल स्वतंत्र प्रभार, इन्होंने नई दिल्ली जो कि हमारे देश की राजधानी है, सांस्कृतिक संसाधन और प्रशिक्षण केंद्र जिसे हम बोलते हैं सीसीआरटी, यानी कि इसे ही हम बोल सकते हैं Centre for Cultural Resources and Training. Hindi में क्या बात करते हैं, सांस्कृतिक संसाधन और प्रशिक्षण केंद्र। इसका जो है डिजिटल भारत डिजिटल संस्कृति कार्यक्रम में ई पोर्टल और सीसीआरटी यूट्यूब चैनल यहाँ पे लॉन्च किया है। इस पहल के लिए यहाँ हम देख सकते हैं सीसीआरटी ने सभी सीसीआरटी क्षेत्रीय केंद्र जैसे कि हम देख सकते हैं गुवाहाटी, उदयपुर, हैदराबाद को मूल रूप से जोड़ने के लिए रूट्स टू रूट के साथ भी यहाँ पे समझौता किया है। जो सीसीआरटी है यानी कि सांस्कृतिक संसाधन और प्रशिक्षण केंद्र है, इसके निदेशक हमको देखने को मिलेंगे ऋषि कुमार वरिष्ठ, और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ उन्यासी में। ठीक है, आगे चलते हैं। WFP यानी कि हम बात करें वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है एक प्रकार से फूड असिस्टेंट है, फूड फूड असिस्टेंट ब्रांच है किसकी, यूनाइटेड नेशन की। यूनाइटेड नेशन की फूड असिस्टेंट ब्रांच है पूरे वर्ल्ड में, यानी कि वर्ल्ड लार्जेस्ट ह्यूमैनिटेरियन यानी कि मानवतावादी ऑर्गेनाइजेशन एक प्रकार से, जो कि भूख को मेंटेन करता है, मतलब भूखे जो है भूखमरी को समाप्त करने में अपनी भूमिका अदा करता है, प्रमोट करता है फूड सिक्योरिटी यानी कि जो खाद्य सुरक्षा है उसको यहाँ पे बढ़ावा देता है। इसके अलावा देखें हम तो देखिए इसका जो हेडक्वार्टर हमको देखने मिलेगा रोम इटली में। अच्छा, फूड से रिलेटेड जितने भी हेडक्वार्टर्स होंगे, जो भी ऑर्गेनाइजेशन, उसका हेडक्वार्टर आपको इटली में ही देखने को मिलेगा, रोम के अंतर्गत। डेविड बेसले बेसले जो है इसके हेड है अभी उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना की गई थी। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। ये लोगो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे WFP यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का फाउंडर हम देख सकते हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि FAO, इसका हेडक्वार्टर भी आपको रोम इटली में मिलेगा, और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ये दोनों इसके फाउंडर है। आगे बढ़ते हैं तो इसी के द्वारा यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के द्वारा ही अभी देखिए संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम जिसे हम बोलते हैं, इसने सिनेमा विज्ञापन अभियान जिसका नाम है फीड our future, इसको शुरू किया है। तो ये आप याद रख सकते हैं जो प्रोग्राम अभियान है उसको। इस अभियान का उद्देश्य क्या होगा, भारत में भूखे और कुपोषण के विरुद्ध आवश्यक कदम उठाना और जागरूकता फैलाना। और इस कार्यक्रम का आयोजन जो है UFO movies India limited और Indian digital cinema distribution network के समर्थन से फेसबुक के मुंबई कार्यालय महाराष्ट्र में हुआ है। तो ये आप याद रख सकते हैं WFP के द्वारा फीड our future जो है सिनेमा विज्ञापन अभियान को शुरू किया गया है। आगे बढ़ते हैं, पोबितोरा वन्य जीव अभ्यारण्य की बात की जा रही है। तो ये अभ्यारण्य हम देख सकते हैं, देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसे हम बोलते हैं।
तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगी हमको? गुवाहाटी। और गुवाहाटी में कहाँ पे है? गुवाहाटी से लगभग 45 किलोमीटर दूर हमको मोरीगांव जिले में ब्रह्मपुत्र नदी का जो बाढ़ का मैदान है वो हमको वहाँ पे देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना की गई थी देखिए 1971 में ये आरक्षित वन बना था और उन्नीस सौ सत्तासी में ये वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में यहाँ पे घोषित कर दिया गया। मुख्य रूप से फेमस किसके लिए है? एक सींग वाले भारतीय गेंडों के लिए फेमस है। और यहाँ पे देखिए गेंडों की संख्या अधिक होना इस अभ्यारण्य को विश्व के उच्चतम जनसंख्या घनत्व वाला अभ्यारण्य यहाँ पे बनाता है। और इसके अलावा हम देख सकते हैं तेंदुआ है, फिशिंग है, कैट, जंगली बिल्ली, जंगली भैंस, ये जो है अलग जो है एक प्रकार से यहाँ पे जो अन्य स्तनधारी है वो भी यहाँ पे पाए जाते हैं। और जो हमको देखने को मिला कि देखिए गुवाहाटी कहाँ पे है? असम में है। और असम में ही हमको और अन्य नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे। तो डिब्रू-सैखोवा है राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा है, मानस है, नमेरी है और राजीव गांधी ओरांग जो राष्ट्रीय उद्यान है वो हमको टोटल मिलेंगे कहाँ पे? असम में देखने को मिलेंगे। अब असम कहाँ पे है हम मैप में चलते हैं एक बार। तो यहाँ देखिए आपको जो है ये भारत कंप्लीट नजर आ रहा है। तो असम हमको देखने को मिलेगा, देखिए ये असम देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये हमारा जो पूर्वोत्तर भारत है वहाँ हमको असम देखने को मिलेगा। ये चीज़ हमने देख ली है। चलिए अब देखते हैं, हम वापस चलते हैं हमारी स्लाइड में और यहाँ पे हम एक इम्पॉर्टेंट कंट्री देखने वाले हैं, रवांडा। तो रवांडा कहाँ मिलेगा आपको? ये है अफ्रीका महाद्वीप में। अफ्रीका महाद्वीप में देखने को मिलेगा। तो इसको भी देख लेते हैं। तो हमारा भारत ये दिख रहा है, भारत से हम चले अफ्रीका की तरफ और अफ्रीका में हम चले यहाँ बीचों बीच में तो आपको रवांडा नजर आ रहा है। ये देखिए, ये देख सकते हैं। अच्छा, कौन कौन सी कंट्री से अपनी बॉर्डर को शेयर कर रहे हैं आप देख सकते हैं। देखिए ऊपर युगांडा है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है और यहाँ बुरुंडी है। इसके अलावा एक और कंट्री आप देख सकते हैं तंजानिया। और यहाँ साइड में आप देख सकते हैं, देखिए आपको ये भी लोकेशन याद रहेगी थोड़ी, लेक विक्टोरिया, यानी कि विक्टोरिया झील भी आपको नजर आ रही है अफ्रीका महाद्वीप के अंतर्गत। तो आप देख सकते हैं रवांडा की जो लोकेशन है। इसके अलावा हम वापस चलें तो इसकी जो राजधानी है वो Kigali आपको देखने को मिलेगी, यानी कि Capital. करेंसी है रवांडियन फ्रैंक आपको देखने को मिलेगी और इसके जो प्रेसिडेंट है वो पॉल कगामे हैं। तो ये सारी चीज़ हमने देखे हैं इस लेक्चर में। एक बार देख लेते हैं क्या क्या देखे हैं। देखिए एक राष्ट्रीय जो अभ्यारण्य मतलब जो वन्य जीव अभ्यारण्य उसके बारे में देखे हैं पोबितोरा, जो कि आपको गुवाहाटी असम में देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको वर्ल्ड फूड प्रोग्राम उसके द्वारा एक कार्यक्रम यानी कि अभियान स्टार्ट किया गया है वो हम देख सकते हैं, फीड आवर फ्यूचर। और इसके बारे में जाना WFP यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में, central centre for cultural resources and training के बारे में जाना। इसके अलावा आज़ाद हिंद सरकार जो फॉर जो हुई थी स्थापित उसके बारे में देखा है। भीम ऐप 2.0 अपग्रेड करके यहाँ लॉन्च किया गया है, यानी कि उसके नए संस्करण के साथ में यहाँ पे लाया गया है। इसके अलावा हमने NCRB की जो रिपोर्ट है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, इसकी जो है इसके बारे में देखा। और इसके अलावा हमने NAM यानी कि नॉन अलाइन मूवमेंट के बारे में देखा। तो ये गुट-निरपेक्ष आंदोलन कहलाता है, इसके बारे में हमने सारी चीज़ देखी। इसके पहले हमने अनिश्चित काल क्या होता है, स्थगन क्या होता है, पार्लियामेंट का कार्यकाल और तीन सत्र के बारे में जाना है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।